इन दिनों अगर आप सोशल मीडिया खोलते हैं तो सिर्फ COVID-19 से जुड़े खबरों से सामना होता है इस बीमारी से जूज रहे लोगों की मदद केने पोस्ट, अस्पतालों के हालास से जुड़े पोस्ट खबर शेयर की लेकिन मा की मौत के उस जानकारी में बड़ी दिक्कत थी सारे लोग एक ही बात लिख रहे थे तीन घंटे लगातार तड़पने के बाद मेरी मा या कोई संबन थी गुजर गई तीन घंटे लगातार तड़कने के बाद वाली लाइन ट्विटर पर इतनी बार लखी गई कि ये आल्मोस्ट एक कीवर्ड बन गया था फेस्बुक ट्विटर जैसे प्लाटफॉर्म्स पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मदद की गुहार इस वक्त लगा रही हैं उस मदद से कितना फाइदा पहुंचा वो बता रहे हैं कुछ लोग अपनी पाम दिया दोस्तों के गुजर जाने के खबरे भी बता रहे हैं मगर फिर आते हैं वो लोग जो तीन घंटे तड़कने के बाद अपनी मा की मौत के खबर बताते हुए सरकार को कोस रहे हैं मगर दिक्कत ये है कि कई लोग एक साथ हूब हूँ एक ही बात कैसे लिख रहे हैं तीन घंटे तक लगातार तडपने के बाद अगर आप ये वाक के ट्विटर पर डाल कर देखेंगे तो इससे जुड़े कई पोस्त आपके सामने आ जाएंगे इन पोस्त में सिर्ट टेक्स्ट ही नहीं तस्वीर ये भी सेम है इसलिए ये बात संधिय जगाती है आप इससे जुड़े कुछ पोस्त देख सकते हैं जितने लोग अपनी मा के तड़कर मरने की खबरे लिख रहे हैं उनमें से एकात केस जैनुविन हो सकते हैं मगर बिना एक शब्द भी धर उधर किये ठेर सारे लोग वही बात लिख रहे हैं इसलिए गड़बर वाला मामला लगता है जो लोग सत्ता से नाराज है जिने सरकार से शिकायते हैं को सरकार की निंदा करने के लिए ऐसी चीज़े लिख रहे हैं मा एक ऐसा टाउम है जो आपको फ़री तोर पर इमोचनल कर देता है आप नहीं चाहेंगे कि किसी की मा तीन घंडे तक लगातार तड़पने के बाद कुजर जाए मगर यहां मा शर्द का इस्तमाल पबलिक को सरकार के खिलाब भड़काने के लिए हो रहा है और वो भी इस तरह ऐसा करने के पीछे एक दूसरी वज़ा सानुभूती हासिल करना हो सकता है सोशल मीडिया पर लोग पॉल्वर्स बढ़ाने के लिए भी इस तरह के हतकंडे आजमाते हैं जो कि इस मुश्किल समय में बड़ी असमवेदनशीन हरकत है बहुत सारे लोग इस वक्त वाकर अपने गुजर चुके घरवालों के गम में हैं एसे में सोशल मीडिया पर मा के मरने की फर्जी खबरों से लोगों में डर और जादा बढ़ रहा है पैनिक का माहौल वैसे ही है इससे और जादा पैनिक उत्पन हो रहा है ये नैतिक रूप से भी गलत है मगर ऐसे पोस्ट करने वालों को सोशल मीडिया पर कानवर सुनाया भी जा रहा है कुछ लोग बाकरी इन पेक पोस्ट से परिशान है तो कुछ लोग सत्ताधारी पार्टी के बचाव में उन्हें टाट लगा रही है वैसे कुछ पोस्ट आप स्क्रीन पर इस वक देख सकते हैं अब इन्डिया में आक्टिव कोविट केसिस की कुल संख्या एक करोड उनसट लाग ती सजार नौसु पैसेट पहुच गई है आपके लिए ये तमाम जानकारी जुटाई है हमारे साथी श्वेतांक ने मेरा नाम है दव्यांशी दिखते रहिए दीलललटाप शुक्रिया